Hi everyone, welcome to this YouTube channel. In this video we are going to discuss a very important aspect of trading, which is automation. As you can see, nowadays people are moving towards automation, algo trading. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप कैसे अपनी स्ट्रेटजी को, जो कि मैनुअल स्ट्रेटजी है, उसको एक फुली ऑटोमेटेड Algo में क्रिएट कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। और साथ ही में हम देखेंगे कि जो हमारी स्ट्रेटजीज क्रिएटेड है उन्होंने कैसा परफॉर्म किया है। Since you guys know I am into algo trading since last two years, जहाँ पे मैंने और मेरे यूज़र्स ने स्ट्रैटेजीज को डिप्लॉय किया है और उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है in the last two years. So वो भी हम देखेंगे इस वीडियो में। So let's first talk about how you can start algo trading. अगर आपके दिमाग में कोई लॉजिक है तो आप उसको कैसे एक फुली ऑटोमेटेड Algo में कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके लिए मैं एक यूज़र का एग्जांपल दूंगा जिसने उसके लॉजिक्स हमें बताए और हमने उसको फुली ऑटोमेटेड सिस्टम क्रिएट करके दिया, जहां से उसको सिर्फ स्टार्ट करना है और उसके सारे ट्रेड्स, सारे एडजस्टमेंट्स, सारे ऑप्टिमाइजेशंस ऑटोमेटेड वे में अपने आप चलेंगे with faster execution and speed. So ये एक यूज़र का एग्जाम्पल है, उसके लॉजिक्स मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ कि उसने कैसे अपने मैनुअल ट्रेडिंग को फुली ऑटोमेटेड Algo Trading में कन्वर्ट किया। सो, एक एक्स यूज़र है, उसने हमको ये लॉजिक्स दिए थे, उसको हमने कोड करके सेम Algo प्रोवाइड करी थी। तो मैं ये एग्जाम्पल के तौर पे बता रहा हूँ कि कैसे आप अपने रूल्स को कन्वर्ट कर सकते हैं in a fully automated algo में। सो, यहाँ पे उसके रूल्स को एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जैसे उसके रूल्स थे कि उसको एक option selling की स्ट्रेटजी बनानी थी जो कि थी कॉल रेशो स्प्रेड। आपको पता होगा कि हम भी कॉल रेशो स्प्रेड्स में काम करते थे। वो एक सिंप्लीफाइड वर्जन था जहाँ पे हम ट्रेड करते थे। आपने पुरानी वीडियोस में देखा भी होगा, यहाँ पे देख सकते हैं आप ये ratios, expiry ratios, B N ratio trading, ये हमने लास्ट टू थ्री इयर्स में हमने काफ़ी ट्रेड किए, बट उस यूज़र ने उसको थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ किया और उसने इसको थोड़ा सा इसके एक्यूरेसी को बढ़ाया और इसमें थोड़े लॉजिकल पॉइंट्स डाले। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आर एस आई थर्टी से कम होना चाहिए और सुपर ट्रेंड के नीचे करंट कैंडल क्लोज होनी चाहिए। सो, इससे क्या पता चल रहा है? इससे पता चल रहा है कि वो एक बेरिश एनवायरनमेंट में ट्रेड करना चाहता है। और जो कॉल रेशो स्प्रेड है वो सबसे अच्छा कहाँ वर्क करता है? बेरिश एनवायरनमेंट में, क्योंकि अगर ऊपर साइड जाएगा तो हमको लॉस हो सकता है, बेरिश साइड में सबसे अच्छा वर्क करता है। और कॉल रेशो स्प्रेड में अगर वहाँ पे भी स्टे कर गया या थोड़ा सा ऊपर भी चले गया तो भी प्रॉफिट होता है, लेकिन बेरिश साइड में अच्छा प्रॉफिट होता है। तो उस यूज़र ने क्या किया कि डायरेक्ट कंडीशन ही ऐसी लगाई जो बेरिश मार्केट की है, आर एस आई तीस से कम और सुपर ट्रेंड के नीचे।
उसके बाद उसके लेग्स कौन से एग्जीक्यूट करने हैं, तो उसने एटीएम का कॉल बाय करना है एक साथ, ओटीएम थ्री का कॉल बाय करना है दो लॉट, मतलब 300 पॉइंट दूर जाके बैंक निफ्टी में 500 पॉइंट दूर जाके एक लॉट और सेल करना है, और फार ओटीएम हेजेस को बाय करना है मार्जिन बेनिफिट के लिए। सो ये उसकी स्ट्रैटेजी है। उसका stop loss one percent of the capital है और target one point two five percent of the capital है। और इसको उसको सारे दिन में रन करना है एक्सेप्ट एक्सपायरी। एक्सपायरी पे उसने देखा होगा अच्छा वर्क नहीं कर रही तो उसने मना कर दिया एक्सपायरी के दिन इसको रन नहीं करना है। सो इस स्ट्रेटेजी को हमने फुल कोड करके दे दिया और वो यूज़र उसको यूज़ कर रहा है और काफ़ी अच्छा उसको हेल्प हो रही है, क्योंकि यहाँ पे उसके कोई इमोशंस बीच में नहीं आ रहे हैं कि उसको मैनुअली कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही उसकी कंडीशन मीट होगी just within a millisecond trade सारे एग्जीक्यूट हो जाएंगे और इसके सारे एडजस्टमेंट्स वगैरह जो भी स्टॉप लॉस टारगेट है सब प्लेस हो जाएंगे और वो एक मतलब माइंड फ्री होकर ट्रेडिंग कर सकता है। सो इससे ही Algo Trading हमको हेल्प करती है इन डूइंग इमोशनलेस ट्रेडिंग। तो इसमें तो ये वाला उसके ऑप्टिमाइजेशंस थे। और अगर हम ऑप्टिमाइजेशन की बात करें तो एन नंबर ऑफ ऑप्टिमाइजेशंस किए जा सकते हैं, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज बनाई जा सकती है। जहाँ पे इसी स्ट्रैटेजी में अगर मैं बोलूँ कि वो बॉलिंजर बैंड के भी नीचे होना चाहिए करंट क्लोज, तो ये एक और ऑप्टिमाइजेशन होगा। जैसी आपके ऑप्टिमाइजेशन होंगे वैसी स्ट्रैटेजी कोड हो सकती है। ये हम कोड कर सकते हैं इन tradetron, पाइथन। अगर आपका बहुत कॉम्प्लेक्स है तो उसमें पाइथन की हेल्प से इस स्ट्रेटेजी को कोड किया जा सकता है। tradetron भी एक एडवांस सॉफ्टवेयर है जहाँ पे इस स्ट्रेटेजी को कोड किया जा सकता है। तो उसने tradetron में कोड करवाया था और उसका अब अच्छा परफॉर्म कर रही है स्ट्रेटेजी और वो इमोशनलेस ट्रेडिंग कर पा रहा है। सो मैं ऑप्टिमाइजेशन की बात कर रहा था, तो एन नंबर ऑफ ऑप्टिमाइजेशन किए जा सकते हैं। आप बुलिश इन्वायरमेंट में ट्रेड कर सकते हैं, option selling कर सकते हैं, स्ट्रैडल शिफ्ट कर सकते हैं, रेशोज क्रिएट कर सकते हैं, कैलेंडर कर सकते हैं। एट द सेम टाइम आप ऑप्शन बाइंग कर सकते हैं। अगर आपकी ये वाली कंडीशन, ये वाली कंडीशन, अगर आपकी पांच कंडीशन है वो मीट हो गई तो आप ऑप्शन बाइंग का ट्रेड डालेंगे, पुट का डालेंगे, कॉल का डालेंगे, कौन सा प्रीमियम लेना है, कौन से टाइम पे करना है, क्या एसएल होगा, क्या टारगेट होगा, क्या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस होगा, ये सारी चीज़ों को ऑटोमेटेड वे में ट्रेड किया जा सकता है with the help of algo. So मैंने ये एक एग्जांपल चेक किया, बताया आपको कि ऐसे ऐसे आप भी अपनी स्ट्रेटजीज के लॉजिक को कन्वर्ट कर सकते हैं in a fully automated algo. So those are looking for same, आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करके अपने स्ट्रेटजी को कोड करवा सकते हैं in a reasonable price. So we will help you to code the same. We have a team of coders जो ये सब कर सकते हैं। सो आपको जस्ट इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है डिटेल्स के लिए। और अगर आप ऐसे यूज़र हैं जिसको क्रिएटेड Algo में डिप्लॉय करना है, जैसे हमारा एक Algo स्ट्रेटजी है masters combo, expiry special, crude dynamics, आपको पता ही होगा ये तो लास्ट वीडियो में। तो आप ऑटोमेटेड जो ये फुली क्रिएटेड सिस्टम है इसमें भी आप डायरेक्ट ट्रेड कर सकते हैं इसी नंबर पे व्हाट्सएप करके। जैसे कि आपको पता होगा, मैं एक बार इसके मास्टर्स कॉम्बो की परफॉर्मेंस डिस्कस कर लेता हूँ। We are running this combo since last ten months.
इसकी सारी परफॉर्मेंस दिसंबर नवंबर की मैंने सारी इस चैनल पर डाल रखी है। एक बार मैं इसकी फर्स्ट जैन से वापस से परफॉर्मेंस बता देता हूँ 2024 से। सो इसमें हमने कैपिटल रिक्वायरमेंट कम कर दी क्योंकि इसमें हमने हेजेस इनबिल्ड कर दिए हैं। तो इसकी पहले सेवन लैक्स की कैपिटल रिक्वायरमेंट थी, फोर लैक्स की है। टारगेट इसमें फाइव थाउजेंड का है, स्टॉप लॉस इसमें थ्री थाउजेंड का है। बैंक निफ्टी वाले में इसमें टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का स्टॉप लॉस है। मास्टर्स कॉम्बो में तीन स्ट्रैटेजीज है, हर एक स्ट्रैटेजी दो दिन वर्क करेगी, एक्सपायरी के दिन और एक्सपायरी से एक दिन पहले। तो बैंक निफ्टी की दो दिन रन करेगी, निफ्टी की दो दिन, फिर निफ्टी की दो दिन। तो इसकी ये परफॉर्मेंस है। एक बार मैं आपको जनवरी की परफॉर्मेंस फर्स्ट वीक की बताता हूँ। यहाँ पे ये सारी परफॉर्मेंस है, ये हमने tradetron के लाइव डेटा से ली है जो हम हमारे ब्रोकर में एग्जीक्यूट कर रहे हैं। तो इसमें लाइव वेरीफाइड पीएनएल भी अवेलेबल है स्ट्रैटेजीज का सारा, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके, और या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। सो सारा वेरीफाइड पीएनएल अवेलेबल है, इसको मैं और मेरे बहुत सारे यूजर्स यूज़ कर रहे हैं स्ट्रैटेजी को। सो इसका फर्स्ट वीक की बात करें तो इसमें फर्स्ट वीक में थ्री परसेंट टारगेट मिल गया था, फिर सेकेंड वीक में इसमें अराउंड टू परसेंट का स्टॉप लॉस ड्रॉडाउन आ गया था। तो मैं ओवरऑल बात करता हूँ एक बार, तो ओवरऑल जनवरी में स्ट्रैटेजी ने थर्टी नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड का प्रॉफिट बुक किया, which is close to ten percent. So आप देख सकते हैं इतने डिफिकल्ट एनवायरनमेंट में भी स्ट्रैटेजी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था। ये डायरेक्शनल मार्केट में बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है स्ट्रैटेजी। तो अगर इसमें बाई चांस हमारी कंडीशंस के हिसाब से काम नहीं होता है तो मैक्स टू मैक्स हमारा स्टॉप लॉस जाएगा। उसके अलावा इसमें टारगेट भी अच्छा है, रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से मेंटेन्ड है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टेन परसेंट इसने जनवरी में निकाला। उसके बाद फेब स्टार्ट हुआ, फेब में थोड़ा डिफिकल्टी आई, थोड़ा सा ड्रॉडाउन आया एक दो परसेंट का, फिर एक परसेंट का ड्रॉडाउन आया, लेकिन फिर पाँच छः परसेंट का रिटर्न एक साथ मिल गया फेब एंड में ही। तो फेब एंड में इसमें क्लोज किया सिक्स परसेंट के क्लोज। अभी मार्च चल रहा है, ये आप देख सकते हैं मार्च का डेटा ये रहा, यहाँ से सेम ब्रोकर से हमने निकाला है, और मार्च में अराउंड ये थ्री परसेंट के अराउंड वर्क चल रहा है। और अगर आप रिटर्न्स को और बढ़ाना चाहते हैं तो इसी कॉम्बो के साथ क्रूड डायनामिक्स को डिप्लॉय कर दो, तो वो सेम कैपिटल लेके आपका एक्स्ट्रा रिटर्न जनरेट करने में हेल्प करेगा। एक बार मैं क्रूड डायनामिक्स की परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। ये क्रूड डायनामिक्स हमने डिप्लॉय कर रखी है लाइव, और ये अराउंड वन ईयर से डिप्लॉय कर रखी है। इसको हमने वेरीफाइड पीएनएल वाले अकाउंट में शिफ्ट कर दिया है, जहाँ से इसकी वेरीफाइड पीएनएल रिपोर्ट बन सके। ये देख सकते हैं आप, इसको बहुत ऑप्टिमाइज़ किया गया है स्ट्रैटेजी को, तब जाके ये इसकी इतनी अच्छी स्टीप परफॉर्मेंस है कि बहुत कम ड्रॉडाउन के साथ इसमें अराउंड पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट का ड्रॉडाउन आया है जनवरी से लेकर अभी तक, which is thirty six hundred. On an average ये महीने में दो परसेंट एक्स्ट्रा निकाल रही है, क्योंकि कैपिटल तो हम सेम ही यूज़ कर रहे हैं। तो इसके सारे काउंटर्स आप देख सकते हैं। अगर आप बात करोगे बैंक निफ्टी की, बैंक निफ्टी मास्टर जो कि मास्टर्स कॉम्बो की वन ऑफ द स्ट्रैटेजी है, सो इसने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है।
एवरेज चार परसेंट निकाल दिया इसने, क्योंकि ये तो सिर्फ छः दिन ही आठ दिन ही वर्क करती है, तो बाकी सारी स्ट्रेटजीज हेल्प करती है। डाइवर्सिफिकेशन एंड एग्जीक्यूशन बहुत अच्छा होता है इनमें, रिस्क बहुत अच्छे से डिफाइंड है। सो आप ये डायरेक्ट कॉम्बो को भी डिप्लॉय कर सकते हैं। एक्सपायरी स्पेशल का कॉम्बो भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। बट जो लोग स्टार्ट करने का सोच रहे हैं Algo में और जिनके पास ऐसा लॉजिक नहीं है कि वो खुद का लॉजिक नहीं बना पा रहे, सो ये हमारा आप लॉजिक यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे हमने बहुत डाइवर्सिफाइड वे में बहुत ही ज़्यादा कंसिस्टेंट स्ट्रैटेजी बनाई है, जिसका परफॉर्मेंस भी अच्छा है और लाइव डेटा भी उसका अवेलेबल है और हम उसको खुद लाइव ट्रेड कर रहे हैं और ये बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी, स्केलेबल भी बहुत ज़्यादा है ये। सो अब ये मास्टर्स कॉम्बो को क्रूड डायनेमिक्स के साथ डिप्लॉय कर सकते हैं, तो अराउंड सिक्स परसेंट, नाइन परसेंट, टेन परसेंट इतना अच्छा स्ट्रैटेजी ने परफॉर्म किया है। अगर अभी एक महीना कभी कॉस्ट टू कॉस्ट भी निकल जाए या एक दो परसेंट लॉस में भी निकल जाए तो भी हमने अराउंड ट्वेंटी परसेंट तो हमने ऑलरेडी सिर्फ स्टार्टिंग के ढाई टू पॉइंट फाइव मंथ्स में कमा लिया है। सो आप इन सब चीज़ों को भी डिप्लॉय कर सकते हैं। अगर आपका कोई ऐसा लॉजिक है तो उसको भी आप कन्वर्ट कर सकते हैं। So this was a video on strategy creation and performance report. इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप डिटेल्स ले सकते हैं और Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम में सारे अपडेट्स रहते हैं डेली। यूट्यूब पे मैं थोड़ा कम एक्टिव रह पाता हूँ, बट टेलीग्राम पे मैं मोस्ट एक्टिव हूँ, तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में जाके। So yeah thank you for watching this video.